हेलो फ्रेंड्स, मैं शंकर स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel Shankar educational Adda में। दोस्तों, आज की वीडियो में हम लोग कवर करने वाले हैं m.a. 1st semester geography प्रथम प्रश्न पत्र है आपका, यानी फर्स्ट पेपर है, जिसको आप बोलते हैं क्या, geomorphology यानी भू आकृति विज्ञान। दोस्तों, आज की वीडियो में हम लोग बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न को कवर करने वाले हैं, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखें और अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर करें। तो देखते हैं, चलते हैं, आगे बढ़ते हैं। चलिए, पहला प्रश्न क्या है हमारा, आग का घेरा किसे कहते हैं, आग का घेरा होता क्या है, the ring of fire के बारे में हमें जिक्र करनी है। तो देखिए लिखा गया है रिंग ऑफ फायर, ठीक है ना, जो रिंग ऑफ फायर होता है जिसे प्रशांत रिम यानी रिंग ऑफ फायर को प्रशांत रिम या सरकम पैसिफिक, क्या सरकम पैसिफिक बेल्ट भी कहा जाता है। यानी जो रिंग ऑफ फायर होता है उसे प्रशांत रिम या फिर सरकम पैसिफिक बेल्ट के नाम से भी जाना जाता है। आगे देखिए दिया गया है प्रशांत महासागर के साथ स्थित एक ऐसा क्षेत्र, भैया जो आग का घेरा है वो प्रशांत महासागर के साथ स्थित एक ऐसा क्षेत्र है जहां अधिकांश सक्रिय ज्वालामुखी और भूकंप रिकॉर्ड किए जाते हैं। मतलब भैया जहां पर सबसे ज़्यादा ज्वालामुखी सक्रिय ज्वालामुखी हैं और सबसे ज़्यादा भूकंप भी वहीं आते हैं। ज्वालामुखी ज़्यादा है इसलिए उसको आग का घेरा भी कहते हैं, the ring of fire कहा जाता है। आगे पृथ्वी के 75% यानी 450 से अधिक ज्वालामुखी the ring of fire के किनारे स्थित है, याद रखिएगा। उसके बाद क्या दिखा गया है, पृथ्वी के नब्बे परसेंट, नब्बे प्रतिशत जो भूकंप इसी क्षेत्र में आते हैं, जिसमें पृथ्वी की सबसे हिंसक और नाटकीय भूकंप घटनाएं भी शामिल हैं। I hope आपको समझ में आ गया होगा। फिर से एक बार देख लेते हैं। यानी जो आपका रिंग ऑफ फायर है, जिसको हम प्रशांत रिम या फिर सरकम पैसिफिक बेल्ट के नाम से भी जानते हैं, ठीक है ना, यह भैया प्रशांत महासागर के साथ स्थित एक ऐसा क्षेत्र है जहां पर सबसे ज़्यादा सक्रिय ज्वालामुखी और भूकंप आपके आते हैं, ठीक है ना। पृथ्वी के लगभग 75% भूकंप यानी 450 से अधिक भूकंप नहीं ज्वालामुखी, पृथ्वी के पचहत्तर प्रतिशत जो ज्वालामुखी हैं यानी 450 से अधिक ज्वालामुखी और रिंग ऑफ फायर के किनारे ही स्थित हैं। लगभग पृथ्वी का 90% भूकंप जो होता है इसी क्षेत्र में यानी the ring of fire पर ही आता है। इसी एरिया में सबसे ज़्यादा भूकंप आने की संभावना होती है, सबसे ज़्यादा भूकंप यहीं पर आता है। आगे क्या कह रहा है, पृथ्वी की सबसे हिंसक, जिसमें पृथ्वी की सबसे हिंसक और नाटकीय भूकंप भूकंपीय घटनाएं भी शामिल हैं। मतलब यहीं पर अब तक सबसे ज़्यादा हिंसक और नाटकीय भूकंप भी यहाँ पे आ चुका है। I hope आपको समझ में आ गया होगा। चलते हैं आगे बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न की तरफ।
अगला प्रश्न हमारा क्या है कि डेविस की तिकड़ी क्या है। दोस्तों बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, याद रखिएगा। दिया गया है डेविस के अनुसार, ठीक है ना, डेविस के अनुसार तीन कारक, तीन कारक कौन कौन से हैं? संरचना, प्रक्रिया और समय किसी स्थान विशेष की भू आकृतियों की उत्पत्ति और विकास में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। इन्हीं तीन कारकों को डेविस की तिकड़ी कहा जाता है। कौन कौन से तीन कारक हैं जिसको डेविस की तिकड़ी कहा जाता है? तो क्या बताएंगे? संरचना, प्रक्रिया और समय। चीज़ याद रखिएगा, क्या है? संरचना, प्रक्रिया और समय। प्रक्रिया को आप प्रक्रम भी बोल सकते हैं। क्या बोल सकते हैं दोस्तों? प्रक्रम भी बोला जा सकता है। इन्हीं तीनों चीज़ों को क्या बोलते हैं हम? डेविस की तिकड़ी या फिर डेविस, डेविस का त्रिकुट भी कहते हैं। क्या बोलते हैं? त्रिकुट के नाम से भी ये जाने जाते हैं। I hope आपको समझ में आ गया होगा। चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न हमारा क्या है? ड्रमलिन क्या होता है, इसके बारे में जिक्र करना है हमें। तो देखिए दिया गया है, जब हिमानियों के तल पर हिमोढ़ का थोड़े थोड़े समय पर गुंबदाकार टीलों के रूप में जमा होता है तो उससे बनी स्थलाकृतियों को, दोस्तों स्थलाकृतियाँ बोल दीजिए इसको, उससे बनी स्थलाकृतियों को ड्रमलिन कहा जाता है। याद रखिएगा, जब हिमानियों के तल पर, हिमानी मतलब हिम नदियाँ जो होती हैं, जब हिमानियों के तल पर, ठीक है ना, हिमोढ़ का थोड़े थोड़े समय पर गुंबदाकार टीलों के रूप में जमा होता है तो उससे बनी स्थलाकृतियों को ड्रमलिन कहा जाता है। इनका आकार उल्टी नाव या कटे हुए उल्टे अंडे के समान होता है। I hope आपको समझ में आ गया होगा। चलते हैं अपने अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न हमारा क्या है? प्लेट क्या होता है, इसके बारे में आपको बताना है। तो देखिए दिया गया है, पृथ्वी की ऊपरी परत के वे टुकड़े जो स्थेनोस्फीयर की अर्ध पिघलित परत पर तैर रहे हैं उन्हें प्लेट कहा जाता है। याद रखिएगा, पृथ्वी की ऊपरी परत के वे टुकड़े जो एस्थेनोस्फीयर के अर्ध परत, अर्ध पिघलित परत पर तैर रहे हैं उन्हें प्लेट कहते हैं, ऐसा प्लेट कहलाते हैं। आगे दिया गया है, ये टुकड़े पृथ्वी की भूपर्पटी और ऊपरी मंडल के उस हिस्से से बने हैं जो एस्थेनोस्फीयर के ऊपर पाया जाता है। सामान्यतः प्लेटों की मोटाई जो होती है वो 100 किलोमीटर यानी 100 किलोमीटर मानी जाती है, लेकिन ये स्थानों के अनुसार यानी जो कि स्थानिक रूप से अलग-अलग भी हो सकती है, मतलब कहीं कम कहीं ज़्यादा हो सकती है। वैसे तो 100 माना जाता है लेकिन कहीं कम ज़्यादा आपका हो सकता है, ठीक है ना। I hope आपको क्लियर हो गया होगा। दोस्तों आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे गुजारिश करूंगा, यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, क्योंकि पढ़ेगा इंडिया तभी तो बढ़ेगा इंडिया। और एक बात, अगर वीडियो आपको पसंद आती है तो लाइक ज़रूर करें। और रही बात इससे जुड़े और भी वीडियो मैंने पीछे अपलोड कर दी हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक रहेगा, चाहे आप सेकंड सेमेस्टर का देखना चाहते हैं, फर्स्ट सेमेस्टर का देखना चाहते हैं, फर्स्ट पेपर थर्ड पेपर जो भी देखना हो डिस्क्रिप्शन में लिंक रहेगा, उसको जा करके जरूर विजिट करें। एग्जाम में आपको बहुत हेल्प मिलने वाली है यहाँ पे। चलते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न हमारा क्या है?
भूकंप मूल या भूकंप केंद्र या फिर भूकंप उद्गम स्थल किसे कहते हैं, इसके बारे में आपको जानकारी लेनी है, या फिर फोकस किसे कहा जाता है, ठीक है ना। तो देखिए दिया गया है, धरातली सतह के नीचे जिस भाग में भूकंप उत्पन्न होता है, मतलब पृथ्वी के अंदर जिस भाग में उत्पन्न भूकंप क्या होता है, उत्पन्न होता है, अर्थात भूकंप लाने वाली ऊर्जा जिस स्थान पर निस्सृत होती है उस स्थान को भूकंप की उत्पत्ति का केंद्र या भूकंप मूल यानी फोकस कहते हैं। याद रखिएगा, पृथ्वी की सतह पर पृथ्वी के नीचे का वह स्थान, पृथ्वी के अंदर का वह भाग जहाँ पर भूकंप की तरंगें उत्पन्न होती हैं, जहाँ से भूकंप उठता है, उसी एरिया को, उसी क्षेत्र को हम क्या बोलते हैं, भूकंप का केंद्र या फिर भूकंप मूल या फिर फोकस या फिर भूकंप उद्गम स्थल के नाम से भी इसको जाना जाता है। क्लियर हो गया। पृथ्वी के अंदर वह भाग जहाँ से भूकंप उत्पन्न होता है उसको भूकंप का केंद्र या भूकंप मूल या फिर फोकस के नाम से हम जानते हैं। I hope clear हो गया होगा। चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न हमारा क्या है, भूकंप अभिकेंद्र या भूकंप अधिकेंद्र क्या होता है। ध्यान ध्यान दीजिएगा, इसको अभिकेंद्र और अधिकेंद्र दोनों बोला जाता है, इसके बारे में हमें जिक्र करनी है। तो दिया गया है, भूकंप केंद्र के ठीक ऊपर धरातली सतह पर स्थित उस स्थान को जहां भूकंपी तरंगें सबसे पहले पहुंचती हैं, भूकंप अधिकेंद्र कहा जाता है। यानी जब भूकंप केंद्र से तरंगें निकलती हैं तो पृथ्वी की सतह पर जहां सबसे पहले तरंगें पहुंचती हैं उसी को क्या बोलते हैं, भूकंप अधिकेंद्र कहते हैं, या फिर भूकंप अभिकेंद्र के नाम से भी जाना जाता है। देख लीजिए फिर से दिया गया है, भूकंप केंद्र के ठीक ऊपर ठीक ऊपर धरातली सतह पर स्थित उस स्थान को जहां भूकंपीय तरंगें सबसे पहले पहुंचती हैं उसको क्या बोलते हैं दोस्तों, भूकंप अधिकेंद्र बोलते हैं। I hope आपको क्लियर हो गया होगा। चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न हमारा क्या है, पाताली भूकंप क्या होता है, इसके बारे में आपको जिक्र करना है। देखिए दिया गया है, धरातली सतह से अत्यधिक गहराई पर उत्पन्न होने वाले भूकंपों को ना प्लूटोनिक या पाताली भूकंप भी कहते हैं। याद रखिएगा, ऐसे भूकंप जो धरातली सतह से काफ़ी अधिक गहराई में उत्पन्न होते हैं, काफ़ी नीचे उत्पन्न होते हैं, उन भूकंपों को हम क्या बोलते हैं, पाताली भूकंप कहते हैं। आगे दिया गया है, यह नामकरण यूनानी मिथकों के अनुरूप पाताल के देवता यानी प्लूटो के नाम पर किया गया है। इतना नहीं ना भी लिखेंगे तब वो आपको चल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। आगे जो महत्वपूर्ण इन्फॉर्मेशन देगी उसके बारे में पढ़ते हैं। दिया गया है, इस भूकंप इस तरह के भूकंप सामान्यतः 700 किलोमीटर से अधिक गहराई में उत्पन्न होते हैं। याद रखिएगा, 700 किलोमीटर अधिक से अधिक गहराई में क्या होते हैं, उत्पन्न होते हैं। I hope आपको समझ में आ गया होगा। फिर से एक बार देख लेते हैं पातालीय भूकंप क्या होता है। यानी धरातलीय सतह से, यानी पृथ्वी के ऊपरी सतह में, ऊपरी सतह से अत्यधिक गहराई में, यानी जो पृथ्वी में सबसे अधिक गहराई में जो भूकंप उत्पन्न होते हैं उन भूकंपों को हम क्या बोलते हैं, पातालीय भूकंप। जैसे नाम से पता जा रहा है पाताली, पाताल मतलब पृथ्वी की सबसे निचली है ना, काफ़ी अंदर, तो पातालीय भूकंप यानी जो पाताल में उत्पन्न होते हैं, ऐसे भी आप बोल सकते हो। तो आप कह सकते हैं कि धरातलीय सतह से अत्यधिक गहराई पर उत्पन्न होने वाले भूकंपों को हम क्या बोलते हैं, पातालीय भूकंप, या फिर उसको क्या बोला जाता है, प्लूटोनिक भूकंप के नाम से भी जाना जाता है। ये जो भूकंप होता है लगभग आपका 700 किलोमीटर से अधिक गहराई में उत्पन्न होते हैं और इनका एक मिथक, एक मिथक माना जाए, मतलब सही नहीं है, गलत लोग जैसे होता ना एक लोगों को मानना होता है, उस अगर माना जाए तो उस तरीके से तो आपका जो पाताल, आपका, अ, पाताली भूकंप है वो पाताल के देवता यानी प्लूटो के नाम पर इसका नामकरण किया गया था। I hope आपको समझ में आ गया होगा। चलते हैं आज के अगले प्रश्न की तरफ, जो कि आपका लास्ट प्रश्न है, वो क्या है आपका दरार घाटी क्या होती है, इसके बारे में आपको जानकारी लेनी है। तो देखिए लिया गया है दरार घाटी या फिर लिफ्ट वैली के ना, रिफ्ट वैली के नाम से आपको ये मिलेगा। तो देखिए दिया गया है यह एक स्थल रूप है जिसका निर्माण विवर्तनिक हलचल के परिणाम स्वरूप होने वाले भ्रंशन के कारण होता है। याद रखिएगा यह क्या है, एक प्रकार का स्थल रूप है जिसका निर्माण जो होता है विवर्तनिक हल, हलचल के दौरान होता है, जो भ्रंश उत्पन्न होते हैं उनके कारण इनका निर्माण होता है। ये सामान्यतः पर्वत श्रेणियों अथवा उच्च भूमियों के बीच लम-, स्थित लंबी आकृति वाली घाटियाँ होती हैं। ये भैया या तो जहाँ पर्वत श्रेणियाँ होती हैं वहाँ मिलती हैं, या फिर जहाँ उच्च भूमि होती है वहाँ एक लंबी, अ, आकृति वाली जो होती हैं एक घाटियाँ होती हैं, जिनमें अक्सर झीलें भी निर्मित हो जाती हैं, जिनमें आपकी झीलें भी कभी-कभी बन जाती हैं। I hope आपको समझ में आया होगा। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, क्योंकि पढ़ेगा इंडिया तभी तो बढ़ेगा इंडिया। I hope आपको समझ में आ गया है। चलते हैं, मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में।